भारत सरकार द्वारा चलाए जा रहे स्वच्छता अभियान के तहत जनपद हरदोई में मिशन मल्लावा में ग्राम पंचायत को ODF करने की जिम्मेदारी नहीं निभा पाने वाले प्रधान और मऊ जिले में सनसनीखेज मामला सामने आया है, जहां भूमि संरक्षण अधिकारी राम किशोर के ऊपर कार्य योजना में आए 62 लाख रुपए का घोटाला करने का आरोप लगाया गया है। हालांकि इस मामले में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का संगठन विश्व हिंदू महासंघ के लोगों ने रिपोर्ट मांगी थी, जिसके बाद पता चला कि पिछले 15 दिनों पहले कार्य योजना के नाम पर सरकार ने 62 लाख रुपए भेजे थे, लेकिन भूमि संरक्षण अधिकारी राम किशोर सहित अन्य कर्मचारियों के ऊपर 62 लाख रुपए के घोटाले का संगीन आरोप लगा है, जिसके बाद सिटी मजिस्ट्रेट ने आनन फानन में भूमि संरक्षण अधिकारी को नोटिस जारी करते हुए आख्या मांगी है। वहीं दूसरी भूमि संरक्षण अधिकारी ने विश्व हिंदू महासंघ के लोगों के खिलाफ कोतवाली में धमकी देने की शिकायत भी की, जिसके बाद विश्व हिंदू महासंघ के लोगों ने कलेक्ट्रेट परिसर में अधिकारियों के खिलाफ जमकर नारेबाजी व प्रदर्शन किया। वही सिटी मजिस्ट्रेट ने ज्ञापन लेकर जांच की कार्रवाई का आश्वासन भी दिया। वहीं दूसरी ओर विश्व हिंदू महासंघ के नेता ने बताया कि 62 लाख रुपए का घोटाला हुआ है, जिसमें भूमि संरक्षण अधिकारी राम किशोर व अन्य कर्मचारी शामिल हैं। जब हम लोगों ने इसकी रिपोर्ट मांगी तो अधिकारियों के द्वारा लोगों के खिलाफ कोतवाली में शिकायत की गई कि हमने अधिकारियों को धमकी दी है, जबकि ऐसा नहीं है, हमने सिर्फ घोटाले का पर्दाफाश किया है।
भूमि संरक्षण अधिकारी के बारे में शिकायत की गई है और उसकी उनसे शोकाज जारी किया गया है। अब ये प्रकरण जो है जिला स्तरीय है, तो ये मैं ज्ञापन ले लिया हूँ और उचित कार्रवाई ये जिला अधिकारी महोदय को प्रस्तुत करूंगा।
सर, बताया जा रहा है कि 62 लाख रुपए के घोटाले में आरोपित हैं।
देखिए, इस बारे में जांच होगी, जो सही पाया जाएगा रिपोर्ट आने के बाद ही कुछ बताया जा सकता है।
कि भूमि संरक्षण विभाग में 62 लाख रुपए जो है ये कार्य योजना के लिए धन आया था विगत 15 दिन पहले जो है, इस धन का जो है ये अधिकारियों और कर्मचारियों द्वारा जो है पूर्ण रूप से बंदरबाट कर लिया गया है। जो है भूमि संरक्षण अधिकारी जो है इसको स्पष्टीकरण ये जांच न करा करके यह जो है एक झूठा आरोप लगा रहे हैं कि ये संगठन के लोगों ने हमें जो है मारने पीटने की धमकी दे रहे हैं। ये उल्टा आरोप लगा रहे हैं कि हमारी आवाज़ को दबाने के लिए जो है भूमि संरक्षण अधिकारी का ये पूर्णतः प्रयास है कि अगर हम इस तरह का आरोप लगाएंगे तो इनकी आवाज़ें दब जाएंगी और ये 62 लाख रुपए का जो हमने बंदरबाट किया है इधर से लोगों इन लोगों की सबकी नज़र जो है।
वो तहरीर।
महोदय ने फोन किया कि मैं मिलना चाहता हूँ, हमने कहा ठीक है मिलता हूँ आपसे। हमने इंस्पेक्टर से मिला तो कहा कि नहीं, हमें अधिकारियों द्वारा शिकायत मिली है कि इस तरह का जो हमने कहा इस तरह का कोई प्रकरण नहीं है। ये बताइए कि हमारे कार्यकर्ता विगत 18 साल से पूज्य योगी आदित्यनाथ जी महाराज के संरक्षण में उनके संगठन में काम करता हूँ।